हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Defence Tutor की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Navy MR यानी Indian Navy MR के जो रिक्रूटमेंट आए हैं उसके कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को। यहाँ पे आपको बता दें कि आपके एमआर के नोटिफिकेशन अभी आ चुके हैं। हालांकि डबल ए एस एस आर से पहले नोटिफिकेशन यह आया है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। नोटिफिकेशन आया है तो उसका हमें लाभ उठाना है। भले ही यहाँ पे पोस्ट कम दिए गए हैं, पहले प्रीवियस समय में आपके 1750 के आसपास पोस्ट होते थे और इस बार कितना आपका 1500 के आसपास पोस्ट हैं आपके, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पोस्ट भले ही कम कर दिया गया हो, लेकिन जिन बच्चों को सिलेक्शन चाहिए होंगे वो सिर्फ अपने लिए सिर्फ एक ही सीट को गिनेंगे, न कि अदर सीटें को। ठीक है, मानते हैं कि इस बात को कि परेशानी ज़रूर है क्योंकि सीट कम कर दी गई है तो अपॉर्चुनिटी भी थोड़ा कम हो गया है, लेकिन कोई बात नहीं, अगर कम कर दिया गया है तो उसमें हम या फिर आप अभी कुछ नहीं कर सकते हैं। जो अब हम कर सकते हैं इतना ही कि आप बस इसके लिए प्रिपरेशन कीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए। तो चलिए जानते हैं इसके शॉर्ट इन्फॉर्मेशन को कि इसके बारे में क्या क्या कैसे कैसे चीज़ दिए गए हैं। और इस वीडियो के नोटिफिकेशन को यानी आपके जो नोटिफिकेशन आए हुए हैं उसको डाउनलोड करने के लिए Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं क्या क्या यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं कि ये जो आपका इन्फॉर्मेशन है ये Indian Navy recruitment matric sailor examination का है। हालांकि हम यहाँ पे ऑफिशियल अभी वेबसाइट पे नहीं आए हुए हैं। ये कौन से वेबसाइट पे है, ये हम सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे है यहाँ पे, ताकि यहाँ पे अब आपको हम अभी समझा सके। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपका शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है कि Indian Navy recruitment matric sailor entry MR, ठीक है, एमआर के लिए रिक्रूटमेंट है अप्रैल 2022 बैच के लिए। ठीक है, नेक्स्ट लिखा गया है कि candidate who want to join Navy MR 2022 can apply for 29 October 2021 to 2 November 2021, यानी आपको 29 30 और आपका समझिए कि 4 से 5 दिन के आसपास आपको टाइम दिया जा रहा है इस फॉर्म को भरने के लिए। ठीक है, 29 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर के बीच में आपका ये फॉर्म भरने हैं। ठीक है, तो इतने दिन के बीच में जल्दी से आपको फॉर्म भर के कंप्लीट कर देना है। ठीक है, क्योंकि नहीं भरते हैं तो क्या होगा, फिर आपका प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे लिखा जा रहा है कि age limit, eligibility, selection procedure and other information, नीचे वो सभी चीज़ दिए गए हैं, तो वो सभी हम बाद में देख लेते हैं, पहले ऊपर देखते हैं क्या है। जैसे कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में समझिए कि इंपॉर्टेंट डेट जो है वो क्या है, आपका एप्लीकेशन बिगिन होगा 29 से और लास्ट डेट एप्लीकेशन है 2/11 यानी नवंबर में। ठीक है, last date of complete form का, कंप्लीट फॉर्म भरने का भी लास्ट डेट कितना है, 2/11 ही है। एग्जामिनेशन डेट अभी नहीं बताया गया है, लेकिन ट्रेनिंग बताया जा रहा है कि अप्रैल 2022 में ट्रेनिंग हो जाएंगे। ठीक है, तो समझ सकते हैं कि इससे पहले ही सारे प्रोसेसेस कंप्लीट हो जाएंगे। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे नहीं लग रहा है किन्हीं भी कैंडिडेट को, जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी कोई भी कैंडिडेट है किन्हीं को भी एप्लीकेशन फ़ी देने की जरूरत नहीं है। सिंपल सा यहाँ पे है एज लिमिट आपका हमने बताया है कि एज लिमिट जो है वो क्या होगा आपका 1/4/2002 से लेकर 31/3/2005 के बीच में आपके एज लिमिट होने चाहिए। ठीक है, कितने के बीच, 1/4/2002 से लेकर 31/3/2005 के बीच में आपके एज लिमिट होने चाहिए। और जिन बच्चों का एज जो है वो आपका, जिन बच्चों का बर्थ डेट 1/4/2002 और 31/3/2005 को है वो भी इसमें इंक्लूड होते हैं, क्योंकि इन दोनों डेट को इंक्लूड करके ही लिया जाता है। ठीक है, तो एज लिमिट यहाँ पे हो गई। अब हम बात करने वाले हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिंपल सा लॉजिक है यहाँ पे कि मैट्रिक रिक्रूटमेंट है, एमआर रिक्रूटमेंट है, तो ये आपका क्लास टेंथ के ही एजुकेशन क्वालिफिकेशन को देखा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या लिखा गया है, सिर्फ क्लास टेंथ के ही एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे है। पोस्ट 3 है, कौन से कौन से हैं, चीफ के हैं, स्टीवर्ड के हैं और हाइजीनिस्ट के हैं, ठीक है। ये तीन इसमें पोस्ट हैं। नेक्स्ट इसमें क्या है कि फिजिकल एलिजिबिलिटी के लिए बारे बारे में कही गई है कि हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, 1.6 किलोमीटर का रन आपको सात मिनट में कंप्लीट करना पड़ेगा। फिर स्क्वाट्स यानी उठक बैठक होगा बीस और आपका चेस्ट तीन सेंटीमीटर तक आपको एक्सपेंड होना चाहिए नॉर्मल चेस्ट के अलावे, ठीक है। तो ये सभी बातें यहाँ पे हो गई। अब यहाँ पे है कि how to fill Indian Navy M R twenty twenty one form, कैसे इस फॉर्म को हम अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन फॉर्म को फिलअप करेंगे। तो पहला में लिखा जा रहा है कि the recruitment process of Indian sailor entry M R twenty two form will be online. ये आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने का मौका दिया जाएगा, तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि वो आपको फॉर्म भर के नहीं देना पड़ेगा। उसमें क्या होता है, बहुत सारे बच्चों को परेशानी होती है, ठीक है। तो ये ऑनलाइन फॉर्म भरने का मौका मिलेगा। कब से कब, उनतीस आपका अक्टूबर से लेकर दो नवंबर के बीच में आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। There are Navy M R three hundred post in which only पंद्रह सौ candidate will be called. ये बहुत ही प्रॉब्लम है कि तीन सौ पोस्ट ही सब दिया गया है और पंद्रह सौ बच्चे को सिर्फ कॉल किया जाएगा। तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर तीन सौ पोस्ट दे रहे हैं आप, उससे मैटर नहीं करता है। आप अगर पचास पोस्ट भी दीजिए, लेकिन सभी बच्चों को कम से कम बुलाइए एग्जामिनेशन देने के लिए, ठीक है। ये मैटर करता है। भले ही तीन सौ पोस्ट हो, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है सिर्फ अपने सिलेक्शन का, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ प्रॉब्लम यहीं पे है कि सिर्फ पंद्रह सौ कैंडिडेट को बुलाया जाता है और ये बहुत ही गलत बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये हमें बहुत बेकार लगता है, हम समझते हैं। इस कारण से ये वैकेंसी जो होते हैं ये हम इसको बेकार मानते हैं, बस इसी रीज़न से कि यहाँ पे सिर्फ पंद्रह सौ कैंडिडेट को क्यों बुलाया जा रहा है, जब बुलाया जा रहा है तो सभी को बुलाया जाए। अब देखिए, हम एक बात बताते हैं कि किसी बच्चे को अगर टेंथ में पैंसठ परसेंट आया है और किसी बच्चे को टेंथ में नाइन्टी फाइव परसेंट आया है, तो इसका मतलब यह नहीं होता है कि ये बच्चा जो नाइन्टी फाइव परसेंट लाया है वो बहुत तेज़ है और ये बच्चा बहुत ही कमज़ोर है। क्यों ऐसा नहीं होता है? क्योंकि समय के साथ साथ बच्चे की मेंटलिटी बढ़ती है और, और उनका दिमाग होता है वो क्या होता है, समय के साथ बढ़ता चलता है और वो अपने समय के साथ फोकस भी होते होते चलते हैं, ठीक है। हो सकता है कोई बच्चा क्लास टेंथ तक ज़्यादा फोकस नहीं हुआ हो, लेकिन बाद में उसे समझ में आया हो कि हमें पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए, फोकस होना चाहिए, सो वो अपने आपको बेहतर बनाया हो। लेकिन यहाँ पर अगर पहले ही क्लास टेंथ के रिजल्ट से डिसाइड कर दीजिएगा तो वो तो प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो इस बच्चे को जो पैंसठ परसेंट है उसको तो मौका ही नहीं मिलेगा, सिर्फ नाइन्टी फाइव परसेंट वाले बच्चों को मौका मिलेगा एग्जामिनेशन देने का। अब ये ऐसा नहीं हम कह रहे हैं कि सिर्फ नाइन्टी फाइव परसेंट वाले बच्चे अब कमज़ोर हो चुके हैं या फिर उन उनसे नहीं हो पाएगा या फिर उन्हीं को मौका नहीं दिया जाए, सिर्फ ऐसा नहीं है, मौका सभी को दिया जाए क्योंकि सभी इस चीज़ के लिए एलिजिबल है, तो मौका सभी को मिलना भी चाहिए, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पे हो गई कि तीन सौ पोस्ट के लिए वैकेंसी है आपका। नेक्स्ट है कि any high school pass candidate who want to participate in this Navy M R examination can apply on online form. वही बताया जा रहा है कि ऑनलाइन फॉर्म इतना से इतना के बीच में इसको अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। सभी डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आधार कार्ड हो गए, कोई भी आपके प्रूफ्स हो गए, बेसिक डिटेल्स, ये सभी आपको वहाँ पे देने होंगे। आपको फोटो चाहिए होगा, उसके बाद क्या चाहिए होगा, आईडी प्रूफ चाहिए होगा। Before submit application form must check the previous and पहले से सारी चीज़ों को चेक कर लीजिएगा मस्ट सबमिट करने से पहले, ये सभी चीज़ें हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो कट ऑफ होगा वो आपको निकाला जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि पंद्रह सौ candidate will be Those who have secure the cut off marks the cut off will be state wise, ठीक है। और स्टेट वाइज के रिगार्डिंग क्या होगा, कट ऑफ इसका आएगा, ठीक है। और उस कट ऑफ में क्या होगा कि डिसाइडेड किया जाएगा कि हाँ इतना कट ऑफ होगा और इतना कट ऑफ के अनुसार जो भी बच्चे उसमें आए होंगे उनको क्या मिलेगा, मौका मिलेगा एग्जामिनेशन देने का, ठीक है। तो सिर्फ पंद्रह सौ बच्चे के लिए एग्जामिनेशन है, फिर फालतू का ही क्यों इसी तरह से नोटिफिकेशन निकाल देना सभी के लिए, ठीक है। सीधे बता दो कि पंद्रह सौ बच्चा को बुलाएंगे, बात खत्म। देखिए यहाँ पे पंद्रह सौ बच्चा को बुला दिया है और सभी बच्चा का कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई मतलब समझ सकते हैं कि यहाँ पे कोई नाम निशान नहीं है। तीन सौ वैकेंसी है, पंद्रह सौ बच्चा को बुला रहा है, क्या मतलब बनता है इस तरीके से करने से? कम से कम पंद्रह हज़ार को भी तो बुलाता कि कुछ ज़्यादा नंबर ऑफ बच्चे होते, ठीक है। या फिर सिंपली ऑल इंडिया लेवल पे एग्जामिनेशन करवाता, तो ऐसा तो कुछ नहीं करता, अपने मर्जी से ये लोग चलते हैं, तो इसके लिए कुछ किया नहीं जा सकता, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे डाउनलोड नोटिफिकेशन में क्या लिखा गया है, डाउनलोड नोटिफिकेशन में है कि यहाँ पे क्लिक करके आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर लेते हैं। तो नोटिफिकेशन पे यहाँ पे क्या किया हमने, क्लिक किया, ठीक है। तो नोटिफिकेशन खुल रहा है, तो देख सकते हैं कि Indian Navy का ही नोटिफिकेशन है। यहाँ पे सारे जॉब स्पेसिफिकेशन में आपका जो जो भी जॉब है, जैसे चीफ स्टीवार्ड और हाइजीनिस्ट हो गए, इन सभी के बारे में यहाँ पे दिया गया है कि ये सभी जॉब पे बेस्ड है, ठीक है। इन तीन जॉब इसमें है आपको, ठीक है। नेक्स्ट फिर क्या आपका तीन सौ वैकेंसी है, जो कि ऊपर ही आपको दिख रहा होगा हाईलाइटेड में, यहाँ पे देख सकते हैं तीन सौ वैकेंसी है। फिर क्या है आपका पे रिक्रूटमेंट है, तो वो सभी बातें बारे में बाद बाद में बात करेंगे। देखिए रिटन टेस्ट में यहाँ पे क्या दिया जा रहा है कि रिटन टेस्ट में आपका the question will be bilingual, यानी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज क्वेश्चन होंगे। The question paper will comprises two section and science and mathematics and general knowledge, ठीक है। साइंस मैथमेटिक्स और जनरल नॉलेज होंगे। The standard of the question is tenth level, tenth level के क्वेश्चन होंगे यहाँ पे, ठीक है। अगर आप कहिएगा तो एम आर के रिगार्डिंग हम कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोज़ बना देंगे, कुछ इंपॉर्टेंट आपके चैप्टर्स हैं उनके सभी के क्या करेंगे वीडियोस आपको बता देंगे, या फिर कह सके तो सभी सिलेबस जो भी सिलेबस हैं आपके एम आर पढ़ने उसके रिगार्डिंग हम आपको वीडियोस बनाकर दे देंगे, ठीक है, ताकि वो क्या होगा आपको हेल्प कर पाएगा, समझ रहे हैं। तो ये सभी बातें यहाँ पे है, तो सारे बातों को हमने यहाँ पे बता दिया है। आप फॉर्म को जरूर भरिएगा, भले ही पंद्रह सौ पोस्ट है, सॉरी पंद्रह सौ आपके बच्चों को बुलाया जाएगा, लेकिन फॉर्म को आप जरूर भर के देखिएगा कि मे भी आपका कहीं उसमें चांसेस हो सके, आपको मौका दिया जा सके वहाँ पे एग्जामिनेशन देने का। अब देखिए पंद्रह सौ बच्चे में ही सबसे पहले देखिए, ऐसा नहीं है कि आप पंद्रह सौ बच्चों को अगर ले रहे हैं तो उनको सिर्फ सिलेक्शन दिलवा दे रहे हैं, ऐसा नहीं है। आप पंद्रह सौ बच्चों को लेकर लेने के बाद फिर वहाँ पे आप एग्जामिनेशन ले रहे हैं और तब फिर उस उनके नेक्स्ट प्रोसेस की ओर बढ़ रहे हैं, तो इससे क्या मतलब है। आपको ऐसा करना चाहिए कि स्टार्टिंग में ही सारे बच्चों को एग्जामिनेशन देने का मौका देना चाहिए और देन फिर जो भी उसमें से सेलेक्ट होते हैं उनको सेलेक्ट कीजिए, वो अच्छा तरीका होता है, ठीक है। लेकिन फिर भी चलिए जो बातें हैं यहाँ पे सो है, उसके लिए कुछ किया नहीं जा सकता। तो रखते हैं इस वीडियो को, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और किसी प्रकार का डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपके सारे कमेंट्स का जवाब जरूर दिया जाएगा। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।